अब हम सीखेंगे कि एक Page Builder होता क्या है। Page Builder एक ऐसा टूल है जिसकी मदद से हम एलिमेंट्स को, डिफरेंट एलिमेंट्स को ड्रैग ड्रॉप करके अपना एक वेब पेज या एक कंप्लीट वेबसाइट बना सकते हैं। Page Builder की मदद से कोई भी वेबसाइट या वेब पेज बनाना इतना ही इजी है जितना आप अपने ड्राइंग रूम में पड़े फर्नीचर को इधर से उठा के उधर रख लें, क्योंकि इसकी मदद से आप एलिमेंट्स को ड्रैग ड्रॉप कर सकते हैं। अगर आपको कोई एलिमेंट फॉर एग्जांपल पसंद नहीं है टॉप की पोजीशन पे, आप उसको वहाँ से उठा के ड्रैग करके आप किसी भी और पोजीशन पे लेके जा सकते हैं। वर्डप्रेस में हमने पहले सीखा कि गुटनबर्ग क्या होता है, वो एक ब्लॉक बेस्ड एडिटर है, वो भी एक Page Builder है। उसमें हम मज़ीद भी Page Builders सीखेंगे कि और Page Builders के कौन-कौन से टूल्स हैं। फॉर एग्जांपल वर्डप्रेस में एलिमेंटर एक बहुत पॉपुलर Page Builder का टूल है, डिवी एक बहुत पॉपुलर Page Builder का टूल है, ऑक्सीजन बिल्डर एक बहुत पॉपुलर Page Builder का टूल है। इसी तरह और भी बहुत सारे प्लगइन्स की फॉर्म में ऐसे Page Builders के टूल आपको प्लगइन्स की फॉर्म में मिलते हैं, और हम जिनका सबसे ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे होंगे या इस कोर्स में जिसको ज़्यादा पढ़ रहे होंगे वो है गुटनबर्ग एंड एलिमेंटर। अब आपके माइंड में सवाल आएगा, अगर गुटनबर्ग और एलिमेंटर दोनों ही Page Builder हैं तो हम दो क्यों पढ़ रहे हैं, हम किसी एक का इंतखाब क्यों नहीं करते किसी भी क्राइटेरिया की बेस पे। अब इन दोनों के प्रोज एंड कॉन्स हैं। अगर आप गुटनबर्ग को लें तो गुटनबर्ग वर्डप्रेस का डिफ़ॉल्ट एडिटर है जो कि वर्डप्रेस के साथ आता है। उसके लिए आपको किसी एडिशनल प्लगइन की ज़रूरत नहीं पड़ती, उसके लिए आपको किसी प्लगइन को इंस्टॉल नहीं करना पड़ता, और वो स्पीड के लिहाज से थोड़ा सा एज हासिल है कि अगर आप गुटनबर्ग इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपकी साइट की स्पीड थोड़ी सी बेहतर होगी एज़ कंपेयर टू अगर आप उसी साइट पे एलिमेंटर्स का इंतखाब करेंगे। और एलिमेंटर्स में कुछ फीचर्स फ्री हैं और कुछ फीचर्स जो है उसमें पेड हैं। गुटनबर्ग चूँकि नया है, उसमें ब्लॉक्स और डिज़ाइन पैटर्न्स और जो रेडीमेड लेआउट्स हैं उसमें अभी रिलेटिवली कम हैं, लेकिन टाइम के साथ-साथ गुटनबर्ग में बहुत सारी चीज़ें ऐड होती रहेंगी और ये सारी चीज़ें आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगी। जैसा कि वर्डप्रेस बिल्कुल फ्री है तो गुटनबर्ग भी बिल्कुल फ्री ही रहेगा और उसमें बहुत सारे आपको लेआउट्स, एलिमेंट्स और पैटर्न्स जो हैं वो फ्री में अवेलेबल रहेंगे।
दूसरी साइड पे एलिमेंटर में वो काफ़ी अरसे से मार्केट में है और उसमें बहुत सी लेआउट्स मौजूद हैं, पूरी पूरी वेबसाइट किट्स मौजूद हैं जिनको यूज़ करते हुए आप चंद मिनट्स में या एक घंटे से भी कम के वक्त में एक बहुत बेहतरीन किस्म की वेबसाइट बना सकते हैं। तो डिपेंडिंग ऑन योर रिक्वायरमेंट कि आपने किस किस्म की वेबसाइट बनानी है, आप गुटनबर्ग या एलिमेंटर इन दोनों में से किसी एक का इंतखाब कर सकते हैं।